Hello students, welcome to Lecture Expert YouTube channel. और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ क्लास टेंथ के मैथ के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, ताकि आप लोग 90 परसेंट से ऊपर मार्क्स ले सकें। और ये चैप्टर नंबर थ्री से हैं। चैप्टर नंबर वन और टू के मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वाली। तो इस चैप्टर से आपको जो पेपर में मिलेगा वो फोर से फाइव मार्क्स का मिलेगा। एक वन मार्क्स का क्वेश्चन मिलेगा आपको और एक जो है थ्री या फोर मार्क्स का क्वेश्चन जो है देखने को मिलेगा आपको ज़रूर पेपर में। साथ साथ मैं आपको बताता जाऊंगा इस चैप्टर से किस पार्ट से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपने उनकी ज़रूर प्रैक्टिस करनी है। तो देखते हैं हम क्वेश्चन हमारे। देखिए इसमें से इसी तरह के क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशन। तो इक्वेशन को सॉल्व करने के आपके पास इस चैप्टर में बहुत सारे मेथड हैं, एलिमिनेशन भी है, सब्सटीट्यूशन भी है और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी है, जो कि सिलेबस से कट चुका है आपकी बार। लेकिन इस यहाँ जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा और जो आते हैं बोर्ड में, उनमें कुछ ऐसे क्वेश्चन आएंगे जिसमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड की ज़रूरत पड़ सकती है। वैसे ये कंपलसरी नहीं है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, आप दूसरे मेथड से भी उसे कर सकते हो, लेकिन उनसे जो है क्वेश्चन वो लेंथी हो जाते हैं। तो देखिए इस तरह का जब आपके पास क्वेश्चन आएगा तो आपने पहले चेक ये करना है क्या नीचे की तरफ कोई एक्स या वाई तो नहीं दिया हुआ। अगर एक्स या वाई नीचे की तरफ नहीं दिया हुआ या डिनोमिनेटर में नहीं दिया हुआ, तो इसका मतलब है कि ये जो आपके क्वेश्चन है आपको इन्हें एलिमिनेशन या सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व कर लेना है और ईजिली ये सॉल्व हो जाएंगे। बस आपको करना क्या होगा, इन इक्वेशंस को सिंप्लीफाई करना होगा सबसे पहले। जैसे कि देखिए यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ पर एलसीएम क्या आ जाएगा, सिक्स एलसीएम आ जाएगा, तो यानी एलसीएम सिक्स आ गया, तो इधर क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स फोर एक्स हो जाएगा। मतलब इस इस इक्वेशन को आपने सिंप्लीफाई कर लेना है। एलसीएम सिक्स आ गया, थ्री के टेबल पर सिक्स टू पे आता तो इधर टू से मल्टीप्लाई हो जाएगी, फोर एक्स हो जाएगा। टू के टेबल पर सिक्स थ्री पे आता तो इधर थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगी, ये हो जाएगा नाइन वाई इक्वल में माइनस का टू। ये सिक्स इधर चला जाएगा तो ये हो जाएगा four x minus nine y equal में माइनस के ट्वेल्व। तो ये आपकी एक इक्वेशन हो गई सिंपल। इसी तरह से इसको सिंपल कर लेना है। उसके बाद चाहे आप इसमें एलिमिनेशन मेथड लगाइएगा, चाहे आप सब्सटीट्यूशन मेथड लगाइएगा, दोनों से ही आसानी से सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि यहाँ तो हमें कोई मेथड कहा नहीं है। वैसे जो हम ये मेथड लगाते हैं सब्सटीट्यूशन या एलिमिनेशन, वो तब लगाते हैं जब हमारे पास इधर वैल्यू कैसी आए, सिंपल आए। तो यहाँ पर इन दोनों में से कोई भी मेथड आप लगा सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए सेम इसी तरह का क्वेश्चन है। देखिए इसमें भी आपको पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेना है। तो सिंप्लीफाई करके जो आपकी इक्वेशन है ये पहले वाली हो जाएगी, पहली आपकी इक्वेशन ये बन जाएगी, उसी तरह से दूसरी वाली भी आपने सिंप्लीफाई कर लेनी है। तो दूसरे वाली इक्वेशन जो है आपकी हो जाएगी two x minus three y equal में थर्टीन। तो इन दो इक्वेशन को आप एलिमिनेशन या जो भी मेथड लगाओगे उससे आप सॉल्व कर सकते हो, तो बहुत आसानी से हो जाएगा। ये तीन तीन मार्क्स में जो है या चार मार्क्स में क्वेश्चन आपको मिलेंगे देखने को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो क्वेश्चन है इस तरह के ये वन मार्क्स में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें आपको इनमें से चूज़ करना है कि कौन सा ऑप्शन जो है इन दोनों इसमें एक्स और वाई का मान बताना है, यानी कि एक्स और वाई की वैल्यू बतानी है। ये दो इक्वेशन दी गई हैं। तो देखिए आप इसको बिना सोल्व करे भी आंसर निकाल सकते हो। वो कैसे? तो आपने एक्स और वाई की वैल्यू इनमें पुट करके देख लेना है, जो सेटिस्फाई कर जाएंगी वही आपका आंसर होगा। जैसे कि यहाँ पर नाइन, अगर मैं ये वाला ऑप्शन यूज़ इस्तेमाल करके देखूँ तो एक्स की वैल्यू नाइन है और वाई की फोर है, नाइन और फोर थर्टीन, लेकिन यहाँ क्या है फोर्टीन, यानी कि ये तो आंसर नहीं हो सकता। इसी तरह से नाइन और फाइव को इस्तेमाल करके देखें तो यहाँ एक्स की वैल्यू मैं नाइन रखूँ अगर पहले इक्वेशन में और वाई की फाइव रखूँ तो नाइन और फाइव फोर्टीन हो जाएगा, यानी कि ये सेटिस्फाई कर रही है। लेकिन आपने दूसरी इक्वेशन में भी इस चीज़ को चेक करना है। देखिए नाइन अगर एक्स की वैल्यू रखें minus five, nine minus four, यानी कि ये भी सेटिस्फाई होगी इक्वेशन, ये भी सेटिस्फाई होगी, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा ऑप्शन बी, क्योंकि इसमें हमें ऑप्शन दिए हैं तो पूरी तरह से सोल्व करने की आवश्यकता नहीं है, आप इसको ऐसे सोल्व कर सकते हो। तो ये एक ट्रिक है इस तरह से सोल्व करने का इसे, नहीं तो आपको पता है कि आप एलिमिनेशन वगैरह जो भी है लगा के सोल्व कर सकते हो, तब भी आंसर मिल जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी इसी तरह का क्वेश्चन है, तो इसमें भी आपने यही चीज़ चेक कर लेनी है। तो यहाँ पर आप चेक करके देखिए, देखिए एक्स और वाई की वैल्यू पुट करके देख लीजिए। यहाँ पर देखिए एक्स की वैल्यू यहाँ पहले इक्वेशन में पहले वाला जो है इसमें छः है और दूसरे में नाइन है, तो ये तो माइनस का थ्री मिलेगा जब आप यहाँ पर रखोगे इस वाली इक्वेशन में, तो यानी ये तो आंसर नहीं हो सकता। फिर ऑप्शन बी चेक करिए, नाइन माइनस सिक्स कितना हो जाएगा थ्री, और यहाँ पर दूसरी वाली इक्वेशन में रखोगे तो nine by three plus six by two, ये आपको सिक्स के इक्वल मिलना चाहिए। तो थ्री से ये कैंसिल किया थ्री, टू से ये कैंसिल किया थ्री, थ्री थ्री सिक्स, यानी कि ये वाला जो ऑप्शन इस चीज़ को सेटिस्फाई कर रहा है, तो ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो है ये लॉन्ग क्वेश्चन है, यानी थ्री या फोर मार्क्स में आपको मिलेगा पेपर में। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या कहा था कि एक्स और वाई आपने चेक कर लेना है कि नीचे की तरफ तो नहीं आ रहा है, तो इसमें नीचे की तरफ आ रहा है, यानी कि ये वाला जो क्वेश्चन है ये आपको 3.6 एक्सरसाइज में से देखने को मिलेगा, उसका क्वेश्चन नंबर वन या फिर एग्जाम्पल में से ये देखने को मिलेगा, यानी कि वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी तरह से जो आपकी थ्री पॉइंट फोर और थ्री पॉइंट थ्री एक्सरसाइज है, उनको क्वेश्चन नंबर वन एलिमिनेशन और सब्सटीट्यूशन, वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं थ्री या फोर मार्क्स में। तो ये वाला जो क्वेश्चन है आप इसको किसी भी तरह से कर सकते हो, चाहे एलिमिनेशन से, चाहे सब्सटीट्यूशन से, चाहे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से। लेकिन आपको एक बात याद रखनी होगी कि यहाँ पर एक्स और वाई नीचे की तरफ है, तो अगर आप एलसीएम लोगे तो इधर टू एक्स वाई हो जाएगा, यानी कि इक्वेशन सॉल्व होएगी हमारे से आसानी से नहीं। तो हमें क्या कर लेना है, इस इक्वेशन को एक सिंपल वे में लिख लेना है। जैसे कि मान लो यहाँ पर मैं टू को अलग मान लेता हूँ और वन बाई एक्स को अलग एज्यूम कर लेता हूँ। इसी तरह से इस थ्री को अलग से एज्यूम कर लेता हूँ और वन बाई वाई को अलग से एज्यूम कर लेता हूँ, इक्वल में टू। अब जो आपने ये वन बाई एक्स लिखा है, आप इसको पी के बराबर मान लीजिए, इसको आप मान लीजिए ये आपका पी है। तो ये आपने वन बाई एक्स को पी के बराबर मान लिया तो ये हो जाएगा टू पी। इसी तरह से वन बाई वाई को आप क्यू के बराबर मान लीजिए, ये हो जाएगा थ्री क्यू इक्वल में टू। तो आपकी इक्वेशन बिल्कुल सिंपल हो जाएगी। इसी तरह से सेकंड इक्वेशन में थ्री पी हो जाएगा, टू क्यू हो जाएगा और इक्वल में थर्टीन बाई सिक्स। अब आप इसको चाहे जिस मर्जी मेथड से कीजिए, चाहे एलिमिनेशन लगाइए, चाहे सब्सटीट्यूशन लगाइए। ये जो सिक्स है डिवाइड में, इसको आपने इधर मल्टीप्लाई कर लेना है तो आपकी इक्वेशन सिंपल हो जाएगी। और तो इस तरह से इन वाले क्वेश्चंस को आपको करना होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको एक्स और वाई की वैल्यू बतानी है, एक्स और वाई का मान बताना है। तो जैसे मैंने पहले कहा था आपको कि आप वैल्यू रख कर देख लो इनमें, तो आपका आंसर ऐसे ही पता लग जाएगा। तो देखिए ऑप्शन बी हम पुट करके देखते हैं, तो एक्स की वैल्यू टू, तो ये हो जाएगा टू टू फोर और वाई की value one, four minus one three, ये तो सेटिस्फाई हो गया। अब इसमें चेक करें, टू टू ज़ा फोर और वाई फोर और फाइव बन गया ये, यानी कि ये वाली तो इसका तो आंसर, ये आंसर तो नहीं होगा। ये चेक करें तो अगर x की वैल्यू वन रखें तो वन टू टू वन ज़ा टू और y की वैल्यू अगर हम माइनस वन रखें तो एक माइनस पहले ही है, एक माइनस ये हो गया, तो ये तो मिल गया थ्री, यानी कि ये वाला ऑप्शन यहाँ तो सेटिस्फाई कर रहा है। अब यहाँ चेक करते हैं तो ये हो जाएगा, तो यहाँ पर ये वैल्यू अब हमने इस इक्वेशन में पुट करके देखनी है, तो फोर वन ज़ा फोर और y की जगह माइनस वन, तो फोर माइनस वन थ्री, यानी कि ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा, ये सेटिस्फाई हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुछ इस तरह के क्वेश्चन आते हैं जिसमें आपको बताना होता है कि ये जो इक्वेशन है या ये जो समीकरण है इनका जो सोल्यूशन है वो क्या होगा? कोई सोल्यूशन निकलेगा, सिंगल सोल्यूशन होगा, या कोई सोल्यूशन नहीं होगा, या बहुत ही सारे सोल्यूशन हो सकते हैं। तो इसके लिए आपको जो है रेशो चेक करना होता है A one by A two का, B one by B two का और C one by C two का। तो ये रेशो आपको चेक करने हैं। अगर आपके पास ए वन का रेशो बाई ए टू का ratio, A one by A two का ratio B one by B two के रेशो के इक्वल नहीं आता है, तो यानी कि आपका जो सोल्यूशन है वो क्या होगा, एग्जैक्टली वन सोल्यूशन। ठीक है, इसी तरह से अगर आपका A one by A two और B one by B two का ratio C one by C two के इक्वल आ जाता है, तो इसका मतलब होगा कि बहुत ही सारे सोल्यूशन निकल सकते हैं, इन्फिनाइटली मैनी सोल्यूशन निकल सकते हैं। इसी तरह से अगर A one by A two equal आ जाए B one by B two और ये इक्वल ना हो C one by C two के, तो इसका मतलब होगा कि कोई भी सोल्यूशन नहीं निकलेगा। तो इन इक्वेशन में आपको रेशो चेक कर लेना है। तो रेशो निकाल लेना है। देखिए यहाँ पर थ्री बाई नाइन ये हो जाएगा वन बाई थ्री। इसी तरह से माइनस वन और माइनस थ्री तो ये भी हो जाएगा वन बाई थ्री। इसी तरह से लास्ट वाला थ्री और नाइन ये भी हो जाएगा वन बाई थ्री। तो तीनों रेशो ही इक्वल आ गए। तो इसका मतलब क्या है कि इन्फिनाइटली मैनी सोल्यूशन होंगे, इन्फिनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन या अनंत हल। ठीक है, तो इस तरह से आपको ये वाले क्वेश्चन करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें से फिर एक्स और वाई डिवाइड में दिया हुआ है, तो इसका मतलब आपने वैसे ही एज्यूम कर लेना है। तो ये वन बाई एक्स को आप पी के बराबर मान लीजिए तो ये हो जाएगा two P minus one by Y को आप क्यू के बराबर मान लीजिए तो ये हो जाएगा क्यू इक्वल में माइनस वन। तो पहली इक्वेशन सिंपल हो गई। इसी तरह से दूसरी को सिंपल कर लेना है, फिर आपको पी और क्यू की वैल्यू मिलेगी, फिर आपने उनको वन बाई एक्स और वन बाई वाई के बराबर रखकर एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लेनी है। देखिए इसमें हमें दिया है कि A one by A two is equal to B one by B two is equal to C one by C two. तो बताना है कि इनमें से कौन सा सही है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है। प्रतिच्छेदित रेखाएं, संपाती रेखाएं, समांतर रेखाएं, इनमें से कोई नहीं। Intersecting lines, coincident line, parallel lines. तो देखिए अगर तो आपका ratio A one by A two is not equal to B one by B two आ जाता है तो तो आपकी लाइन होगी इंटरसेक्टिंग लाइन। और अगर आपका तीनों ही रेशो बराबर आ रहे हैं तो वो होंगी कॉन्सिडेंट लाइन। और अगर आपका पहले दो रेशो बराबर आ रहे हैं और लास्ट वाला रेशो बराबर नहीं आ रहा है तो वो होगी पैरेलल लाइन। तो यहाँ तीनों ही रेशो हमें बराबर दिए हुए हैं, इसका मतलब ये क्या होंगे, कॉन्सिडेंट लाइन, यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संपाती रेखाएं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें आप कोई भी मेथड लगा सकते हो। बेस्ट इसमें आपको जो मिलेगा, रहेगा वो रहेगा सब्सटीट्यूशन मेथड। वो आप कैसे करोगे, आप यहाँ से x की वैल्यू निकाल लीजिए तो x की वैल्यू हो जाएगी फोर प्लस वाई। अब ये इक्वेशन आपकी वन है, ये इक्वेशन टू है और ये इक्वेशन आप थ्री मान लीजिए। अब इस वाई इस वैल्यू को उठा के आप फर्स्ट वाली इक्वेशन में रख दीजिए तो ये हो जाएगा थ्री थ्री को आप इस फोर से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेल्व और इस थ्री को वाई से मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस का three y minus y equal में थ्री। इसको आपने सॉल्व कर लेना है तो ये हो जाएगा टू वाई इक्वल में माइनस के नाइन। वाई की वैल्यू आपको मिल जाएगी माइनस के नाइन बाई टू और ये वैल्यू फिर आपने इस इक्वेशन में पुट कर देनी है। तो इस तरह से इसको आपने सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पर पहले ही रेशो इक्वल नहीं है तो इसका मतलब ये कौन सी लाइन है, इंटरसेक्टिंग लाइन, प्रतिच्छेदित रेखाएँ। तो ये चीज़ भी आपने प्रिपेयर कर लेनी है, इसको भी तैयार करके रखना है। यहाँ से एक नंबर का क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ये आपकी एक्सरसाइज नंबर 3.3 के क्वेश्चन नंबर वन में से दिया गया है। तो इसको भी आप किसी भी मेथड से सॉल्व कर सकते हो। वैसे यहाँ पर जो मेथड है वो है सब्सटीट्यूशन मेथड, ये आपको अप्लाई करना होगा यहाँ पर। तो आपको पता है कैसे अप्लाई करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर फिर तीनों रेशो इक्वल हैं तो इसका मतलब ये कौन सी लाइन हो जाएंगी, कोइंसिडेंट लाइन, संपाती रेखाएं। इस इक्वेशन को भी आपने देखिए सॉल्व करना है। आ, तो यहाँ पर सब्सटीट्यूशन और एलिमिनेशन में से कोई भी मेथड आप लगा सकते हो। पहले इनको थोड़ा सिंप्लीफाई करना होगा इक्वेशंस को, फिर आप आसानी से सॉल्व कर पाओगे। ये वन मार्क्स के लिए है। देखिए यहाँ पर आपको x और y की वैल्यू बतानी है, तो यहाँ से x की वैल्यू निकाल लोगे तो ये हो जाएगा फोर प्लस वाई। फिर इस फोर प्लस वाई को आप यहाँ पुट कर दो x की जगह, तो ये हो जाएगा four plus y plus y equal में फोर्टीन। ये हो जाएगा two y is equal to fourteen minus four, यानी कि two y is equal to ten. Two से इसको कैंसिल करोगे, y की वैल्यू आपको मिल गई फाइव। और यहाँ पर आप इसको पुट कर दोगे, यानी x is equal to four plus y वाली इक्वेशन जो आई थी उसमें पुट कर दोगे तो फोर प्लस वाई की वैल्यू फाइव है तो नाइन, यानी x की वैल्यू क्या हो जाएगी नाइन और y की वैल्यू क्या हो जाएगी फाइव। तो ये वन मार्क्स में आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपका जो है ये एक्सरसाइज 3.6 से लिया गया है, शायद उसका क्वेश्चन नंबर वन में से थर्ड या फोर्थ पार्ट आई है। तो इसमें आपने one by x minus one को पी के बराबर मान लेना है और one by y minus two को क्यू के बराबर मान लेना है, तो आपकी इक्वेशन सिंपल हो जाएंगी। फिर आप इसको सब्सटीट्यूशन मेथड से सोल्व कर सकते हो और फिर आपकी जो p और q की वैल्यू आएगी उसको आपने इनके इक्वल में रख देना है और जहाँ से x और y की वैल्यू निकाल लेनी है।
ये वन मार्क्स के लिए है, देखिए इसमें फिर आपको क्या करना है, एक इक्वेशन से वैल्यू उठा के दूसरी में पुट करके सॉल्व कर लेना है। पहले आप इसको सिंप्लीफाई कर लेना, तो एलसीएम आ जाएगा सिक्स, तो ये इक्वेशन आपकी हो जाएगी ये वाली two x plus three y equal में थर्टी सिक्स। अब पहले इक्वेशन से आप एक्स की वैल्यू निकाल लीजिएगा, यहाँ पुट कर देना और एक्स और वाई की आपको वैल्यू मिल जाएगी। देखिए ये जो है ये थ्री या थ्री मार्क्स के लिए क्वेश्चन है, तो इसमें एक्स और वाई नीचे दिया है, तो यानी कि यहाँ पर वन बाई एक्स को आप पी मान लेना और वन बाई वाई को क्यू मान लोगे, ये पहली इक्वेशन बन जाएगी। और ये इसी तरह से दूसरी इक्वेशन बना के पी और क्यू की वैल्यू निकाल लेनी है। तो इसी तरह के क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलेंगे, इससे अलावा कुछ नहीं देखने को मिलेगा। ये फिर उसी तरह का क्वेश्चन है, इसमें इनको आप खुद ट्राई करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी वन मार्क्स में है। तो ये थर्ड चैप्टर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video.